नमस्कार दोस्तों, रियल Web में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ engine proxy एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे use करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो engine proxy एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे use करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो सबसे पहले तो प्ले स्टोर में जाएंगे और engine proxy एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड करेंगे। उसके बाद इस एप्लीकेशन के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके इसकी पूरी जानकारी आप जो है ले पाएंगे। उसके बाद इसके रिव्यूज़, रेटेड वगैरह आपको देखने हैं तो वो भी यहाँ पर आप कंप्लीटली देख पाएंगे। अब कैसे एप्लीकेशन को use करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और उसके बाद यहाँ पर गए सबसे पहले आपको सर्वर चूज़ करना होता है, तो वो कैसे करेंगे, तो यहाँ पर जो सर्वर का नेम आ रहा है इसके ऊपर हम टैप करेंगे और पूरी लिस्ट हमारे सामने आ जाएगी। इसमें से जो भी सर्वर आपको कनेक्ट करना है उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम अलाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर हम अलाउ पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर जो है कनेक्टिंग स्टार्ट हो जाएगी। अब गाइज यहाँ पर हमें कुछ सेकंड वेट करना है, उसके बाद यहाँ पर जो भी सर्वर हमने सेलेक्ट किया होगा वो सक्सेसफुली यहाँ पर जो है कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम बैक करेंगे। बैक करने के बाद होम पेज में आएंगे तो यहाँ पर टाइमर चल रहा होगा, यहाँ से डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड आ जाएगी एंड यहाँ पर सर्वर नेम आ जाएगा। और यहाँ पर अगर टाइमर आपको ऐड करना और भी तो वो भी यहाँ से आप जो ऐड कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करके आप इसकी सेटिंग्स देखना चाहते हो तो इसकी पूरी सेटिंग्स यहाँ से जो है देख पाएंगे, ठीक है। अब use करने के बाद इसे डिस्कनेक्ट करना तो कैसे करेंगे, तो ये जो डिस्कनेक्ट वाला ऑप्शन मिल रहा है इसके ऊपर हम टैप करेंगे एंड यहाँ पर एक ही क्लिक के अंदर यहाँ पर जो है डिस्कनेक्टिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरह से गाइस आप अपने फ़ोन में engine proxy एप्लीकेशन को use कर सकते हैं।